अ, जुबान पे चढ़ने वाला जो मामला है, जो बिल्कुल अ, आत्मीय है, उस आत्मीयता में क्या हम कोई इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं, कोई ऐसी हरकत कर सकते हैं? एक बड़ा कलाकार, आप जैसा एक पाए का कलाकार या आपके गुरुओं ने किया, कुछ ऐसे क्लिष्ट साहित्य को भी हम अपने गायकी का, अपने पाठ का, अपने प्रैक्टिस का अंग बना सकते हैं कि वो लोक व्याप्ति में ग्राह्य हो जाए, उसकी ज़्यादा से ज़्यादा पूछ हो जाए और ये जो एक सहज प्रवाह है उसमें एक इन्वेजन हो, एक मुठभेड़ हो, कुछ नया आए।
देखिए, हम तो जो काम कर रहे हैं वही अब नया है, यानी इतना पुराना हो गया कि उसको करना ही अब नया हो गया। ये बड़ी बड़ा रोचक बात है। मुझे लगता है कि हम लोगों की समझ पर शक करते हैं जब हमें लगता है कि हम कुछ यदि नए ढंग से करेंगे तो ज़्यादा बात लोगों को समझ में आएगी। जब हमारे यहाँ आपने चूंकि मेरे गुरु का जिक्र किया, आपको मालूम है जो उनकी एक वो, वो रचना है, घेरी आई कारी बदरिया राधे बिन लागे न मोरा जिया, तो ये आपको मालूम है कि वो स्वयं, उन्होंने स्वयं लिखी हमारी गुरु ने, और उन्होंने हमसे कहा, हमारी गुरु गिरजा देवी जी ने, कि हमेशा मान लिया गया था प्रतीक्षारत गोपिका या राधा ही जो है कृष्ण की प्रतीक्षा कर रही है, ये स्त्रियां ही क्यों प्रतीक्षा करें?
कारी बदरिया राधे बिन आगे नमो राधे लिखा है।
कभी ऐसा भी तो हुआ होगा कि कृष्ण बिफोर टाइम पहुंच गए हों और राधा की प्रतीक्षा में। और उन्होंने लिखा, घेरी आई है कारी बदरिया रे, राधे बिन लागे ना मोरा जिया, घेरी आई है कारी बदरिया रे, राधे बिन लागे ना मोरा जिया। अब उन्होंने खुद लिखा, आप देखिए कि क्या साहित्य लिखा। बदरा तर से अरे नैना बरसे, बदरा बरसे नैना बरसे, घन और श्याम में लागी है होड़वा, राधे बिन लगना मोरा जिया। घन और श्याम में आज होड़ लगी, कौन ज्यादा बरसते हैं, क्योंकि राधा का वियोग है, बादल ज्यादा बरस लें या नैन बरस लें, ये उन्होंने रचा। और वो हमेशा बड़े उससे कहते थे, बिटिया हम पढ़े नहीं हैं, और ये उन्होंने रचना करी। तो मुझे कभी-कभी ये लगता है कि आ, सहज जीवन की अनुभूतियों से जो ग्रहण करी गई भावनाएं हैं, उनमें शब्द जब बैठते तो उनका कोई विकल्प नहीं। मैं आपके सामने एक देशज लोकगीत बता रही हूँ। मोहम्मद खलील बड़े पुराने गाने वाले हमारे यहाँ लोकगीतों के इलाहाबाद के रहने वाले थे। वो एक गीत गाते थे और मैं उसका सिर्फ इसलिए उदाहरण, क्योंकि जो कुछ लोगों को लगता है कि भाई मेरा इस पे एक बहुत, अ, शिकायत रहती है कि लोक में भी बड़ा सौतेला व्यवहार हुआ है लोक साहित्य के संग। जिन जिन के रचनाकारों का नाम पता था उनको तो पाठ्यक्रम में शामिल कर लिया गया, और जिनका साहित्यकार मतलब रचनाकार का नाम नहीं पता वो तो ऐसे वैसे तैसे दादी अम्मा किसान खेतीहर ये सब गईबे करेंगे। अरे आपको तो ये उदारता उनसे सीखनी चाहिए। बंबई में कॉपीराइट के लिए आज भी लड़े मारे जा रहे हैं, चाहे छह मकान हो कि नहीं, नहीं हमको कहे नहीं मिलेगा। और आपको तो सर झुकाना चाहिए, सदके लेने चाहिए उनके आगे जिन्होंने अनाम समाज के लिए रचा और समाज के लिए समर्पित कर दिया, कि पता ही नहीं कि किसने रचा, और तभी ऐसा रच कर पाए, क्योंकि स्वार्थ नहीं था ना, एक सहज अभिव्यक्ति थी। और ये सहज अभिव्यक्तियां, ये अनुभूतियां दैनिक जीवन से ली। मैं आपको जैसे दो तीन चीजें बताऊं, जैसे पहले तो मैं मोहम्मद खलील जी का आपको वो उदाहरण दे रही हूँ, बंद गाते थे, प्रीत में न धोखा धड़ी, प्यार में न झांसा, प्रीत में न धोखा धड़ी, प्यार में न झांसा, अरे प्रीत करी ऐसन जैसन कटहर के लासा, प्रीत में न धोखा धड़ी, प्यार में न झांसा, प्रीत करी ऐसन जैसन अरे कटहर के लासा। जो गृहस्थी ने आजकल कटा हुआ कटहल पन-, पॉलिथीन में घर लेके आते हैं उनकी बात नहीं करने, लेकिन जो खुद चाकू से कटहल में को कड़ुआ तेल लगाकर काटती हूँ, जानती हैं कि कट तो जाता है, दो घंटा खाली लासा छुड़ाने में लगता है। तो प्रीत करी ऐसन जैसन कटहर के लासा, ई ना हउवे आगी जौनी धध के भी न धुआं, ई ना हउवे ताल तलैया, अरे प्रीत त हउवे मछरी जौने पानी बिन पियासा, प्रीत में न धोखा धड़ी। ये लोक साहित्य है, रचा और गाया भी गया। बिरहा के बंद हमारे यहाँ हैं, ऐसे ऐसे बंद हैं। मन मोरा अदहन, तन मोरा चाउर, और नयन जैसे मुंगवा की दाल, अरे अपने बलम के जेवना जीवाउती हूँ बिन लकड़ी बिन आग। बताइए इससे बड़ा साहित्य कुछ होगा। मन मोरा अदहन और तन मोरा चाउर, मन मोरा अदहन तन मोरा चाउर, मन मोरा अद, अरे मन मोरा अधहन तन मोरा चाउर, मन जैसे मूंगवा की दार, अरे अपने बलम के जीवना जीवत्यूं बिनु लकड़ी बिनु आग। आज भी मध्य प्रदेश में तो अभी भी चुनाव संपन्न हुआ। पंचा बैठे मड़ई मड़ई, पंचा बैठे मड़ई मड़ई, और वो पंच भी कहां पर बने वो भी देखिए। हाँ, पंचा बैठे मड़ई मड़ई, छोट बड़ा एक तूल, अरे केकरा में आरती उतारो मोरे राम जी, अरे केकरा में खोसू बेलई के फूल, किसको मानू किसको प्रणाम करूं। पंचायत का है। और पंच कैसे है? जहां पंच तहां परमेश्वर। और जरा रहस्यवाद आप कह रहे हैं साहित्य देखिए, जहां कुआं ना तहां कीच, वही कीच का बना चौतरा, जहां पंच नवावे शीस। ये लोक साहित्य है, रचनाकार नहीं मालूम। बालेश्वर यादव आप जानते हैं, गाते थे, अब कैसे जुबान पे चढ़ा, दुश्मन मिले सुबह सवेरे मतलबी यार न मिले। ये उनका मुखड़ा था। लोगों के जुबान पे चढ़ चढ़ के बोला, क्योंकि सीधी सी बात थी कि दुश्मन मिल जाए सुबह शाम कोई बात नहीं, यार सबसे घातक यदि मतलबी यार मिल गया। ये बात में बात कही गई, बिरहा का बंद था, लोगों के जुबान पे ऐसा चढ़ा कि रातों रात इसको गाने से बालेश्वर यादव हिट हो गए। कितनी बार यतीन्द्र जी मैं गाती हूँ और लोग हमसे बोल नहीं पाते, कहते वो जब कनकैया सुनाइए कनकैया, और मैं दावे से कह सकती हूँ उसके पहले गाने के पहले कनकैया शब्द का अर्थ उन्हें नहीं पता था, लेकिन कहते हैं कनकैया सुनाइए, लड़कैया सुनाइए। आपकी बात का पे अर्थ ये है कि जितने देशज भाव हैं, जहां पर भी हम आत्मबोध को महसूस करते हैं, क्यों कोई भी गाना जहां अम्मा आ गया, बाबुल आ गया, भैया हो गया, वो गाना जुबान पर तुरंत चढ़ता है, क्यों? वो हमें अपना लगता है। जहां पर आपने आत्मीयता की बात कही, जहां पर भी हमने किसी भी गात में अरे, अरे भौजी तोहरी बिंदिया हीराई गई रे, भौजी नेह की बात है, डोला, बिंदिया, मछरिया, अरे ठाड़ी में जमुना के तीर मछरिया बिंदिया लई गई, जाई कहो मोरे बहिरे ससुर से, अरे जमुना में जाल छुड़वावे मछरिया बिंदिया लई गई ठाड़ी में जमुना के तीर, अरे जाई कहो मोरे, जाई कहो मोरे, जाई कहो मोरे लहुर देवर से, अरे चार कहार बुलवावे मछरिया बिंदिया लई गई। तो ये जो, अ, आत्मीयता है, दुविधा है कि बिंदिया चली गई, लेकिन शिकायत करने के लिए दरोगा मुंसिफ नहीं है, अपने हैं जिनसे हम आज भाग रहे हैं। हमारा ससुर, हमारा देवर, हमारा पति। अरे प्यारे ननदोइया सरौता कहाँ भूल आए। ये जो विनोद का संबंध सरहज नंदोई का है। आगे आगे ननदी चले पीछे चले ननदोइया, अरे मैं बेचारी उनके पीछे मेरे पीछे सैया, सरौता कहाँ। जिसने लोक जीवन में सरौते की अहमियत नहीं समझी, सरौती काटती हुई अपनी दादी नानी नहीं देखी कि दो घंटा यही करते बीतता था, और सरौता काटते हुए जो विनोद होता था, जो बतकही होती थी, गाना हमारे यहाँ, हमसे बलम की ऐसी बिगड़ी हमरी कतरी सुपारी न खाए। पहले बहुत पर्दा था, तो दुल्हन ने अपना कटी हुई सुपारी थोड़ा मेल मिलाप कराने के लिए छुटके देवर से भिजवाई। कतरन देख के दूल्हा पहचान के, ना ना ऐसे अभी थोड़ी, अभी दोस्ती नहीं, नहीं खाएंगे। ये जो जिसने वो जीवन नहीं देखा, वो इन जीवन की अहमियत, इन बातों को क्या जानेगा, इन बातों के रस को वही समझ सकता है जिसने देखा। इसलिए आज भी ये गाने तुरंत चढ़ते हैं। हमको जब लोग बोलते हैं कि, अ, रेलिया वाला सुना दे, बैरन जौने के जौने साहबवा के सैया मोरे नौकर, गोली दागे साहब मर जाए रे, आज कह दीजिए मुकदमा हो जाएगा। लोक में ये सहज अभिव्यक्ति है कि यदि भड़ास है, क्रोध है, तो भाई वो गरिया करके भी प्रेम दिखाना है अपना। आज आप कह दीजिए कि भैया गोली दागे साहब, और इसका बड़ा रोचक किस्सा भी है। ये मुझे बहुत संकट होता था कि भाई अभिजात्य वर्ग लोक देशज चीजों को उसी अर्थ में समझ नहीं पाता। जैसे कई बार आप गारी सुनाइए तो अभिजात्य वर्ग तो गारी का अर्थ समझेगा, भैया वाकई गाली दे रहे हो, गारी होती भी गजब गजब है। समधी हुई गए रे नचनिया कैसे सपरी, अरे एक से एक समधी है। अरे अरे हम लोग के बुंदेलखंड में तो गजब गजब गारी जाएगा, वो तो गाय मोरे कुत्ता पाल लियो मोरे नए समधी कुत्ता पाल लियो मोरे समधी के मूछ जैसे। अब ये सब है जो बाकी, अ, हास परिहास, क्योंकि <laughs>
इसको सुना दीजिए, इसको मान लीजिए पूरा कर दीजिए।
कहने का अभिप्राय ये है कि पहले का आप तो समझ रहे हैं, आप तो स्वयं अयोध्या से हैं, कि लक्ष्मण जी क्रोधित हुए तो राम जी ने यही कहा, और मैं तो आज भी इसको और सहज भाव में कहती हूँ। खैर आजकल ये बातें परिभाषा अलग हो गई कि जिसको आजकल, जो आजकल कॉकटेल्स होने लगी हैं आइस ब्रेकिंग के लिए, कि भाई पहले मिल लें जुल लें, पहले यही था, सहजता आ जाए संबंधों में, हंस लें, क्योंकि बाद में भाई ससुर असुर कहाँ मिलेंगे और बाद में हमारी लड़की हमने सौंप दी।
तो हम तो दब के झुककर विनम्र होके रहेंगे, लेकिन आज तो बेटा आए हो मंडप में सुन के ही जाओ। ये जो पहले था, समय भी होता था और इन चीज़ों का एक वो मैंने गाने की आज चर्चा की शुरुआत ही यहीं से की थी कि समधि, मुझे पता ही नहीं था समधि का अर्थ क्या है। तो जो भी गाने हैं, आज भी आप फिल्म के भी गाने लें तो चुनरी, बिंदिया, गुइया, गुइया शब्द पे कितने कितने गाने हैं कि भाई गुनिया, गुइया का अर्थ क्या है। आज भी म-, फाग है, होरी है, जहाँ पर भी आप लोक को सहज भाव में गीतों में आदर देंगे, वो कविता हो, फिल्म का गाना हो, एक लोकगीत हो, इवन शायरी में भी यदि आप सहज भावों को भी जगह दे रहे हैं तो वो तुरंत चढ़ेगी कि people can relate to it. उन्हें लगता है ये, ये हमारा है, ये हमारे लिए कहा गया है ये। और ये आजकल दुर्भाग्यवश बहुत, जैसा जीवन है वैसा गाना बजाना, आत्मकेंद्रित हो गए, आत्मकेंद्रित लिखना, पढ़ना, गाना बजाना सब कुछ है।
आपने बहुत सुंदर बात की और बहुत सुंदर रस से बताया। इसमें एक बात ये भी है कि जो सारे गीत हैं, खास करके लोक में व्याप्त गीत हैं और जो उलाहना के गीत हैं, जो हास परिहास के हैं, संस्कार गीत हैं, पूरी कथा कही जाती है। मतलब आप ससुर से शुरू होगा, जेठ की बात भी आएगी, देवर की बात भी आएगी, भाई की बात भी आएगी, मार्मिक ढंग से भी आती है। वो अमीर खुसरो का विदाई का गीत है जो सावन में लौटने का प्रतीक्षा का, अम्मा मेरे बाबा को भेजो री, तो वो उस जमाने का स्ट्रक्चर समाज का बता रहा है कि बाप पिता बुढ़ा है और मामा तो बड़ा सा छैल छबीला है, उस पर भरोसा नहीं कर सकते, भाई छोटा है। लेकिन आज के समय में जो आपने कही दिया है, हम न्यूक्लियस फैमिली एजेंडे में आ गए हैं। हम हमारा बच्चा अकेले, परिवार से दूर होना आज के समय में और तमाम सोशल मीडिया और आभासी वर्चुअल दुनिया में रहते हुए कहीं इन संबंधों की, इन चीज़ों की व्याप्ति को, उसके अर्थ को, उसके देशज गंध को हमने भुला दिया है। और जो अज्ञेय की कविता है कि देवताओं इन प्रतिमानों के कर गए हैं कूच, कभी अधिक मुलम्मा घिसने से मुलम्मा छूट जाता है, तो कहीं हमने अपने रिश्तों का मुलम्मा छोड़ दिया है। और शायद इन गीतों की व्याप्ति या इन गीतों का गाया जाना या इनका समाज में मौजूद रहना कहीं से नॉस्टैल्जिक भी करता है, कहीं हमें इस बात के लिए धक्का। आज उन गीतों में इस तरह से बात है कि आप सोचने को विवश होते हैं कि अरे हम सब गंवा आए हैं और हमने अपनी शर्तों पे इनको खोया है। आ, ये चीज़ें बहुत आधुनिक ढंग से इन गीतों में व्याप्त हैं और उनको कंटेम्प्रेरी बनाती हैं। नई कविता में, नई कविता का मतलब मैं hindi साहित्य के चलन की कविता की बात नहीं कर रहा, जो समकालीन कविता है, किसी भी बोली बानी भाषा में लिखी जा रही है, उनमें इन चीज़ों का बोध भी अभी तक घटा हुआ है और इनका पुनर्वास नहीं हुआ, इनको हम फिर से ला नहीं पाए हैं। शायद वो भी एक दुनिया से कटने का मामला है। और जो आपने कहा कि अपना दुख, अपना गम, अपनी शराब, अपना शाम, अपना अंधेरा, तो आप अपने ही गम में डूबे रहिए और आपको एक समष्टि भाव नहीं मिलता। तो आपको क्या लगता है कि इस तरह के मूल भावों को लेकर के नए गीत, नई गज़लें सृजित होनी चाहिए जिनसे लोगों का कनेक्ट बनेगा, या उन चीज़ों को, उन गानों को और उन त-, उन तमाम चीज़ों की व्याप्ति से हम अपना, अपना जीवन थोड़ा और बेहतर बना सकते हैं।
नहीं देखिए, वो मैंने जब जीवन शैली बदलेगी तभी वो बदलेगा, सिंपल सी बात है। वो आप गाने का, आपका जीवन को देखने का नजरिया बदलेगा तब वो बदलेगा। आ, वैसी फिल्में आ रही हैं, वैसे गाने बन रहे हैं, वैसे गाने लिखे जा रहे हैं, यहाँ तक कि कलाकार भी जो आज प्रस्तुति कर रहे हैं वो भी बहुत सेल्फ सेंटर्ड है। मैं, मेरी प्रस्तुति है, ये हमारी प्रस्तुति नहीं है। ये जो बात है, यही मैं जैसे आप एक उदाहरण देती हूँ, आप सब इस बात से सहमत होंगे कि क्या कारण है कि जब से हमारे यहाँ शिक्षा आई, तकनीक आई, चीज़ों का डॉक्यूमेंटेशन शुरू हो गया, यानी हमने सहेजने की एक चिंता जागी, तब से इन चीज़ों का हम देख रहे हैं एक्चुअली समाज में चलन कम हो गया। और जब तक ये चीज़ें नहीं थी तब तक खूब चल रही थी। क्यों? क्योंकि सामूहिक चेतना की चीज़ें हैं। यदि 25 औरतें धान लगा रही हैं तो एक ने अपना दुख शुरू किया, 19 उसके दुख में शामिल हो गई और वह रोपाई का गाना चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। एक कथा बन के हमारे सामने उपस्थित हुआ। किसी की कथा है, उस कथा को रोपाई में आज भी गा रहे हैं, क्योंकि उसकी दर्द को आज भी धान काटते हुए या धान लगाते हुए स्त्रियां महसूस कर रही हैं, उसके दुख को बड़ा मान रही हैं। ये एक अभिव्यक्ति सामूहिक कि ये उसका कष्ट हमारा कष्ट है, उसका मंगल हमारा मंगल है, उसके यहाँ मानव सजा है, तो आओ हम सब मिल करके उसके मंगल में शामिल हों। इसीलिए ये गाने जिनको कभी रिकॉर्ड नहीं किया गया, जिनकी धुनें कभी स्वरलिपियों में बद्ध नहीं हुई, वो जस की तस हैं। आप सोचिए, एक गीत आपने साहित्य देखिए, एक गाना है, अच्छा याद आया, मैंने सुना था तो मैं लखनऊ में कहीं गा रही थी, तो एक बहुत सीनियर रेडियो की पुरानी सिंगर थी, उन्होंने हमको करेक्ट करा कि इसका अंतर ऐसे नहीं ऐसे होगा। और मैंने बड़ी, अ, सम्मान के साथ उनकी बात को समझा। ये देखिए, लोग कहते हैं कि भाई स्वरलिपि और व्याकरण होता है शास्त्र में, लोक में भी है। ऐसा ना होता तो काहे को ब्याही किस कैसे वही धुन है 700 बरस से, ब्याह की धुन वो कैसे है? किसी ने जरूर टोका है कि भाई कहाँ जा रही हो, ये धुन है। गाना है, बूंदन भीजे मोरी सारी मैं कैसे आऊं, एक तो मेघ झमाझम बरसे, दूजे भीजे मोरी सारी मैं कैसे आऊं। ये गाना बहुत सामान्य लगता है, लेकिन अगले अंतरे में आता है, नाही डराई भीजे के चुनरिया, अरे डराई ता भीज के सनेह, बूंदन भीजे तोरी सारी। भीगने का डर नहीं करो, स्नेह यदि भीग जाए उसका तुम डर करो। और फिर वो महिला ने मुझे बताया कि ये सास और बहू का वो है कि बहू अपना एक डर और एक शंका कर रही है और उसमें आगे है, अ, नैया से चुनरिया ढेर हुई है बहुरिया, चुनरी से नहीं हुए हुई है स्नेह, बूंदन भीजे तोरी सारी। यदि स्नेह रहा, प्रेम रहेगा तो बहुत सारी चुनरी पाओगी, लेकिन वो स्नेह सूख गया तो फिर उस चुनरी के भीगने से भी क्या अभिप्राय। ये एक सास बहू को कह रही है। और जब मैं इसका अंतरा गा रही थी तो मैंने कुछ ऐसे गा दिया, नहीं डराई, उन्होंने कहा ना ना ना, नहीं डराई, मुझे अच्छा लगा, भीजे के चुनरिया, अरे डराई भीजे के सनेह बूंदन। उन्होंने मुझे चेक करा और करेक्ट किया। ये भी कई लोगों ने सहजता से संवारा, कभी किसी सास ने बहू को कहा, लेकिन उसके बहाने एक बहुत बड़ी गुरु दक्षिणा नई बहू को भी दे दी कि भाई प्रेम को संवार के रखो, कपड़ा भीजे फटे प्रेम रहेगा तो सब पाओगी, वरना कुछ नहीं। और हमारे यहाँ लोग कहते हैं स्त्रियों को वर्जनाओं में रखा गया, ये सास ही बहू को बता रही है। तो मुझे हम अभी भी लगता है कि जितना हम, अ, लोक देशज संबंधों को वो जब तक हमारी आंतरिक चेतना में व्याप्त रहेगी, वैसे ही गीत संगीत भी व्याप्त रहेगा, वही जबान पे चढ़ करके बोलेगा।